नमस्कार दोस्तों स्वागत या आपका फार्मरोक्स के यूटूब एजिकुस्टे चैनल में आज की उडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करने वाले हैं दुबलेपन के बारे में दुबलापन मनलब के ऐसे medical condition कि जिसके अदर आपके सरीर का वजन जो वो नहीं बढ़ता या फिर ऐसा फिल करते कि आपका सरीर जो वो काफी पतला है या फिर उसको medical terms के अंदर हम thinness भी कहते हैं तो ये problem को ठीक करने के लिए कौन सी दवाईय या यूज होती है किस तरह सी ये problem को हम solve कर सकते हैं तो detail में जानते हैं आज के lecture में और सीखते कि दुबलापन को दूर करने के लिए कौन सी दवाईय या वगरा यूज होती है तो ऐसे ही समझे कि आपको detail में सीखना है बहुत सरी दवायों के बारे में अलग-अलग बीमारियों के बारे में तो आप medicine course को जोईन कर सकते हैं तो ये course जोईन करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं लिंक आपको description box में मिल जाएगी तो अब आते हैं topic पे और समझते हैं थिनने सियाने की दुबलाबन के बारे में तो ये ऐसे medical condition है कि जिसके अंदर आपका सरीर का जो वजन है वो normal से काफी ज्यादा कम है कि जो किसी भी person की जो height होती है तो उसके according to उसका जो वजन है वो proper होना जो जरूरी है पर उसके compare में उसका जो वजन होता है वो काफी कम होता है या फिर ऐसा भी हम कह सकते हैं कि उसका जो BMI है body mass index जो है वो normal से काफी कम है कि जिसको हम thinness की range में कहते हैं और उसके पीसे बहुत सारे जो वो reasons हो सकते हैं तो या पिए अप BMI के according to आप समझो कि जब भी आपका जो वजन है और आपका जो height है तो उस पर से जब हम आपका BMI निकलते है body mass index तो वो जो है मान लो कि 16 से कम आता है तो ऐसी condition को जो हम कहते है कि severe thinness की condition हम कहते है कि बहुत ज़्यादा दुबला बन है आपके ज़रे के अंदर आप जो है वो काफी पतले है फिर 16 से 17 के बीच में समझो कि ये BMI आता है तो उसको हम कहते है कि moderate thinness कहते है फिर mild thinness कहते है कि जब 17 से 18.5 के बीच में जो आपका BMI है पर जो 18.5 से 25 के बीच में समझो कि आपका आ जाता है BMI तो उसको हम normal कहेंगे कि जब आपका height और weight जो है वो proper maintain हो रहता है कि कुछ हेज के बाद जो है वो height तो नहीं बढ़ती पर जो वजन होता है वो proper maintain होना जरूरी है तो ऐसी condition में जो BMI है वो आपका normal की range में रहना जो है वो जरूरी है तो वो करने के लिए जो अलग-अलग धावाईय यूज होती है जो तरीके यूज होते हैं उसके बारे में हम study करेंगे और जानेंगे कि किस तरह से जो दुबला बन होता है कि आपकी जो proper height है और वो height के compare में आपका जो वजन जो वो proper ना हो तो इस तरह से आप जो ही वो काफी दुबले पतले दिखते हैं या फिर आपके सर्व में proper जो ही वो हम कहते हैं कि fat ना होना कि आपके सर्व में fat जैसा ही present नहीं है see for see पैसा फिल होता है कि आपके हड़िया वगेरा इस तरह से देखती है या फिर आप काफी ज़्यादा पतले हैं तो ऐसी conditions के बहुत सारी reasons हो सकते हैं तो पहला एक reason यह है कि family history पे रहते हैं कि समझे कि आपके family history के अंदर दुबला बन ही है या फिर genetic के लिए आप देखो तो आपकी family के अंदर history में असा रहा है कि बहुत सारी लोग दुबले पतले हैं तो यह भी एक reason बनता है दुबला होने का second जो हम देखे तो metabolism नहीं हो रहा मनलब कि जो भी आप कुछ खाना खार रहा है वो आपको लगता नहीं है तो उसका reason यह होता है कि जब भी आप कुछ खाना खाते तो उसका digestion अच्छे से ना हो पाना उसका metabolism अच्छे से ना हो पाना तो ऐसे condition में क्या होता है कि खाना पिया जो हो आपको लगता नहीं है और उसके करण जो हो आप दुबले पतले दिखते हैं तिसरा reason है कि digestive issue की जैसे metabolism ना हो ऐसे ही digestion नहीं हो पाता अच्छे से तो भी यह problem हो सकता है इलने से ने फिक कोई बीमारी है कि समझे कि आप अच्छाना कोई बीमारी आपको हो जाती है तो वो बीमारी के करण भी weight loss हो जाता है और weight loss होने के करण आप जो है वो दुबले पतले देखने लगते हैं फिर जो food जो है वाप अच्छे से नहीं ले पाते है कि लाइक समझे कि किसी गरीबी के करण या फिर जो आर्थिक condition समझे कि ऐसी है कि अच्छे से आप जो food afford नहीं गर पते तो ऐसे condition में भी ये problem जो हो सकता है कि जिसको हम कई बार malnutrition भी गएते हैं और समझे कि medicine समझे कि ऐसी आदे कि जो आपकी बूख कम कर देती है कि कई बार जो कुछ हम दवाईया लेते हैं उनके side effects के तोर पे कि बूख कम हो जाती है तो मानलो उस type के कोई बीमार ही हुई है ऐसी कोई दवाईया जो आप लंबे समय तक ले रहे है तो उसके करण भी उनकी side effects करण भी आपका वजन कम हो सकता है आपकी बूख कम हो सकती है पर उसके करन ये दुबला पतला जो वो problem हो सकता है तो उसके लिए जो अलग-अलग जो remedies है तो सबसे पहले आप देखो तो उसके treatment में आप किस तरह से कर सकते हैं सबसे पहले patient को जो वो milk लेना चाहिए अच्छे से कि आप डेली एक glass जितना milk लेते हैं पर आपको अच्छे से milk लेना चाहिए कि आप सुबह या फिर रात को ये ले सकते हैं दूसरा option बनता है proteins का कि अगर आपके सरीर को अच्छे से protein मिलेगा तो उसके करन भी दुबला पतला पन जो है वो अच्छे से ठीक हो सकता है कि जिसके लिए प्रोटिन से एक सब्सक्राइब यूस कर से जैसे कि आप यह marketed formulas ने एक सब्सक्राइब करता है फिर डेली जो एक या दो के लिए खाने के आपको habit बनाने चाहिए कि जिससे भी आपका वजन जो बढ़ सकता है तो यह खास दियन रखें कि बनाना भी काफी help करते हैं weight gain को करने में तो यह आपके लिए एक अच्छा option है food में से फिर नेंद भी आना अच्छे से जरू है कि जो 8 गंटे की जो proper नेंद कहते हैं कि जो sound sleep यानि कि जो गहरी नेंद जो है कि proper समझे कि आपको 8 गंटे की गहरी नेंद आती है तो भी यह problem जो वो solve होता है तो आप दवाईया भी लेते है food supplements भी लेते पर साथ में आपको अच्छी नेंद आना भी जरूरी है तो यह option है यहाँ पर फिर आपको food में से soya bean वगेरा अच्छे से लेना चाहिए कि soya bean भी एक अच्छा source होता है protein का तो soya bean के बनी अलग-अलग products आप ले सकते कि उसके सबजी वगेरा बना सकते उसके दाल वगेरा या फिर किसी दिसरी तरह से भी आप soya bean जो यूँज कर सकते आपके diet के अंदर फिर जो mung bean होते है कि जिसको हम mung की जो दाल कहते हैं तो उसके भी बने अलग-अलग foods आप ले सकते कि जिससे भी आपको अच्छी मातरा में जो प्रोटीन मिलता है और वो आपको weight gain कराने में मदद करता है पिर जो जो होते हैं कि जिसको हम barley भी कहते हैं तो उसके बनाए जो अलग-अलग product की स पिर जो dry fruits होते हैं कि अगर आप समझे कि economically afford कर सकते हैं अच्छे से तो ऐसे condition में dry fruits भी आप ले सकते हैं और उसमें नियम है कि आप 3-4 जितनी बादाम लेते हैं खजूर लेते हैं और अंजीर को अच्छे से कूट कर दूद के साथ mix कर देते हैं और उसको जो थोड़ा गरम निश्रन कर लेते हैं पका लेते हैं और उसके बाद जुद्दो तयार होता है उसको आप रात को जो हो सोने से पहले रोजा न लेते हैं तो उससे भी आपको काफी फायदा होता है या फिर डायरेकली समझे के आपको पसंद है dry fruits खाना तो वो भी आप डायरेकले भी उसको उस तरह से जो किस्मिस होती है वो भी आप दिन में ले सकते हैं या फिर दूद के साथ उसको लेते हैं तो वो भी आपको वजन बढ़ाने में मदद कर साथ है कि जिससे आपका दुबला पतला पन जो है वो खीक हो सकता है फिर एक बैलेंस हेल्धी डाइट की जरूरत रहेती ह या पे कि जैसे आप अलग-अलग fruits वगरा लेते हैं उसके साथ ये vegetables भी लेना जरूरी है कि प्रॉपर आप चार्ट बना देते हैं और एक routine बना देते कि आपको Monday को कौन से सबजी खानी है Tuesday को कौन से सबजी खानी है और प्रॉपर एक पूरा week का एक plan बना देते हैं और उस असवगंदा के जो tablets हते को अलग-अलग जितनी भी herbal companies है जैसे कि हेमालिया है बैदनाथ है डाबर है जंडू है बहुत सरे से जो company से वो जो tablets बनाती है या पिर उनके चूरन वगिरा भी आती है तो समझे कि आप tablets लेते हैं तो एक जो tablet होती है वो दिन में दो बार आप ले स तो सतावरी के लिए भी same option रहता है कि आप एक tablet जो दिन में दो बार खा सकते हैं तो यहाँ पर क्या करना होता है कि आप सतावरी भी लेते हैं और सादोसत असवगंदा भी लेते हैं और दोनों को जो दूद के साथ लेना चाहिए मिल्क के साथ आप सूबर लेते हैं या फिर आप रात को लेते हैं या फिर दोनों टाइम भी आप उसको ले सकते हैं कि जिससे आपका यह problem जो ही वो सौलो सकता है अगर यह सूट नहीं होता तो और आगे भी option है कि एक सीरप आती है तो यह सीरप जो आपको बूख बढ़ान के करान जो वो दुबला बतला पन आपको जो वो फिल होता है तो ऐसे कंडिशन में यह जो medication की जिसके अंदर सीप्रो हेप्टाडीन हाइड्रो क्लूराड एक में इंग्रीडियन्ट है कि जो आपको मदद करता है बूख बढ़ाने में और उसका जो डोस की हम बात करें तो 5 आप उसको ले सकते हैं दिन में 2 या दिन में 3 बार उसी के टाबलेट्स भी अवेलेबल होती है कि यह आप आप देख सकते हैं सीप्ला क्तिन करके कि जो सिप्ला उसको manufacture करती है में उसके अंदर salt content तो वो ही है सिप्रो हेप्टाडीन करके और वो 4 मिलिग्राम जितना यह टा वो जो भी आपका पसंदिदा खाना है वो आप अच्छे से खाबादे, कई बर क्या होता है कि भूक ना लगने के करण भी ये प्रॉब्लम होता है कि आपके आसपास आपके पसंदिदा खाना होने के बावजुद भी आपको भूक नहीं लगती तो ये मेडिकेशन क्या करती है आपको भूक लगाने में मदद करती है और उसके कराम अच्छे से आप खाना कह सकते हैं और ये प्रॉब्लम सॉल होता है अगर वो आपको सूट नहीं करती है तो एक और आप्शन बनता है वो है जिंकोविट का तो जिंकोविट के टाबलेट साथ है कि जसके अदर मल्टी विटामिन्स रहते है मिनरल्स रहते है ग्रैब सीड का एक्स्टेर के दाइटा है ये एक नूट्रासुटिकल प्रॉडक्ट है जो आपको वजन बढ़ाने भी बदल करता है आपकी इम्मिनिटी भी अच्छे से बनाए रखता है और सरेर में जो मेटाबोलिजम के लिए जरेरी जो लग-लग प्रोसेस होती है उनको अच्छे से होने में ये मदद करता है तो ये टाबलेट भी आप सेम डोस में ले सकते हैं एक टाबलेट दिन में 2 बार या फिर दिन में 1 बार जो ले सकते हैं अगर कोई टाबलेट नहीं ले पाता तो सेम प्रोड़क की सीरप भी अवेलिबल होती है कि जो आप खाना-खाने के बाद जो ले सकते हैं 5 या 10 ml जितना दिन में 2 बार फिर यहाँ पे अच्छी एक प्रॉडक्ट आती है कि जिसको डी गेन कहा जाता है कि जिसके अंदर specially काल कैल्सी फेरॉल की जिसको विटामिन D3 कहते हैं उसके ये सचेट साते हैं तो ये जो सचेट होता है उसको आपको अच्छे से पानी में मिक्स कर लेना होता है और वो जो पानी है तुरन पीना होता है और उसका जो ये वह एक सचेट जो आप लेना होता है आपको हर वीग कि मानलों आप संदे को फिक्स कर देते हैं तो हर संदे को आप यह डीगान का जो प्रॉड़क्ट है आप ले सकते कि जिससे आपको वजन बायो मेड घेन टॉन करके एक टैबलेट साथ है यहाप आप देख सकते हैं तो यह जो मेडिकेशन जो वह कंप्लिटली हर्बल मेडिकेशन से उनके कुछ साइड एफेक्स भी नहीं होते और यह और यहीं जो capsules आते हैं वो capsules आपको दिन में दो बार लेनी होती है कि एक capsules आप सुभर लेते हैं और दूसरी जो वह वह उसको रात को लेते हैं फिर reason यह है कि समझे कि आपका का खाना digest नहीं होता या फिर आपके सइरर में Metabolism अच्छेस नहीं होता और उसका रीजन यह है कि आपके सेरीरिक अंदर Digestive Enzymes की खमी है तो ऐसी कंडिशन में आप बाहर से Supplements ले सकते जिसे की Aristocyme करके आते हैं तो क्या होता है कि जो भी आप कुछ खाना खाते हैं और खाना खाने के बाद समझो क्या आप यह Medication 5 ml जितना लेते हैं तो उससे यह होता है कि आपका जो क्हाना होता है वह अच्छे से Digest होता है कि आप जो भी कुछ खाना खाते है वह आपको लगता भी है और उसके करण क्या होता है कि आपका body का Metabolism अच्छता है और Metabolism अच्छा होने के कारण आपके सरी को proper energy मिलती है और वजन बढ़ाने में ये medications फिर आपको मदद करती है फिर अगर समझे के Aristozyme आपको suit नहीं होता तो same उसके जैसा similar Vitazyme करके product आता है तो ये भी मदद करता है आपको metabolism को बढ़ाने में आपके सरी में digestive enzymes नहीं बनते तो ऐसे condition में आप ये product लेट कर भी आपके सरी का digestion इंप्रूव कर सकते है Metabolism इंप्रूव कर सकते है और जिससे आपका जो दुबलापन है या फिर आपका जो पतलापन है वो ठीक हो सकता है तो उसका भी dose same रहता है पांच हमेल जितना आप लेते है खाना खाने के बाद तो ऐसे ही समझे कि आपको detail में सिखना है बहुत सरी दवयों के बारे में कि जैसे आज हम यहाँ पे दुबलापन के बारे में सिखा कि पतलापन को ठीक करने के कौन से अलगलग दवया या यूज होती है कौन से लगलग तरीके उसे आप यह problem को solve कर सकते है तो ऐसे ही बहुत सरी बिमारियों के बारे में आप सीख सकते है medicine course में तो यह course को जोईन करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते है या फिर हमारी mobile application को download कर सकते है link आपको description box में मिल जाएगी good luck and all the best